मसब लाहिम नशेटवान रेजीम बिस्मिल्लाहिर्मान वर्हीम रब श्रहने सद्री वैस्टे ले अमरी वाल वक्तों में लिसानी है तो अपाल रब जिद्धी इम्हाँ देर स्ट्रेंट्स अब क्लास 7 असलाम अलेकूं और रहमतिल्लाहि बरकातु बटा आज हम अपने ऑनलाइन क्लासेज के दूसरे विडियो क्लिप के साथ माज़ूद है गुदिश्टा क्लास में हमने 1.5 एक्सेसाइज नंबर 1.5 का काम किया था और आज हम एक्सेसाइज नंबर 1.6 पे काम करेंगे ये एक्सेसाइज मुदालिख है सेट के हम थोड़ा सा गुदिश्टा जिमों का काम एक नज़र देखना चाहेंगे मैं फिर दो रहा हूंगी इसी सेट के एक्सेसाइज नंबर 1.1 में हमने सेट को बयान किया था सेट इस अप्सेसाइज नंबर 1.2 में हमने इनी सेट के मजीद काम किया था कि उपरेशन कौनकों से होते हैं न और इन सेट के दर मिए हमने यूनियन ओफ सेट से इत्रौ का काम किया इंट्रसेक्श्यू ऑफ सेट सेट से नंख गंज दो सेट सेट की काम किया कोई से ऐसे दो सेट में कोई element common नहीं होता। overlapping sets वो हैं जिन में कोई कुछ elements common होते हैं। 1.4 में हमने काम किया था, universal set, काइनाती set की बात की थी, जिसमें बहुत सारे छोटे sets चामिल होते हैं, complement of sets की बात की थी, तक्मिला set की बात की थी, की जो एक-एक इमदादी set है, अगर एक set हमारे पास U है और दूसा set A है, और set A वो है जो set U का self set होगा, यानि set A के तमाम अरकान set U के member लाजमी होना चाहिए, तो उस सूरत में remaining element of set U जो है, वो complement of set A बनाएगा, युनिवर्सल set के अगर उसमें से set A के तमाम अरकान को निकाल दे, तो बकिया अराकीन पे मुश्तमिल set, तक्मिला set या इमदादी set of set A, set A का तक्मिला set कहनाएगा, complement of set A. 1.5 जो हमने अपनी previous class में exercise की, उसमें हमने commutative and associative properties पे काम किया था, commutative property individual one पे depend करती है कि exchange of the, placement of the elements के बावजूद, जमा या multiply का काम जब हम करते हैं तो कोई फरक नहीं आता था, यह काम हम अपनी class six में कर चुके थे, seven में इसी commutative property को हमने check किया है, union of the sets, intersection of the sets और difference of the sets के साथ, कि आया अगर कोई दो sets का union, मालुपते हैं, तो वो commutative property रखता है के नहीं, intersection मालुपते हैं तो उन में commutative property होती है के नहीं होती है डिफरिंस मालुपते है, तो आया उन्स वो सेट को आपस में associative property रखते हैं या नहीं रखते हैं 1.5 में हमने काम किया था और आज हम अपने नए काम के साथ आ रहे हैं जिसमें हमें Venn Diagram से खाएं जाएं Venn Diagram क्या है मेठा? It's a graphical presentation of set Union of set, intersection of set, subset, difference of set The presentation of all these sets in a graphical position is called Venn Diagram It is introduced in 1881 by John Venn And Venn basically, this Venn Diagram का नाम इन्हीं Mathematician के नाम की वजा से रखा गया है He introduced this पहली मरतमा उन्होंने इस का इस्तेमाल 1881, 1880 में किया अच्छा, जब हम Venn Diagram की बात करते हैं बेटा तो हमें तीन मुख्तलिफ जो हमारे पास टाइप ऑफ operations of sets हैं उनको दिखना पड़ा आया जो sets हमारे पास मौजूद हैं वोट डिस जॉइंट है ओवरलैपिं सेट है या subset इन तीन सबसे पहले हमें ये चेक करना होगा कि जिन sets के operation की हमें Venn Diagram बनानी है वो set, इन sets का status क्या है अगर उनको disjoint set है बेटा तो इन दोनों को अलग-अलग बनाया जाएगा आप देख सकते हैं अच्छा हमने कहा कि हर set का इक इनिवर्सल काइनाती set है ये rectangle जो shape का एक box मैंने बनाया है ये basically set u को represent कर रहा है हर set किसी एक बड़े काइनाती set का member जरूर होता है तो यहां आम तोर पे जब भी हम Venn Diagram की बात करते हैं हम usually universal set के अंदर अपने दिये गए sets को demonstrate करते हैं बहुत वजात असानी असान काम है सबसे पहले आपने इसकी formation बना ली according to their status अगर ये disjoint हैं तो set A अलग हो गया 1 और 2 इसकी member हो गया set B अलग हो गया 3 और 4 इसकी member हो गया one circle represent one set आग बात आगई बेटा समझे if these two sets are overlapping means they have the common any common element in it if two sets have any common element in it they are called overlapping set अब हे A और B set में the members of set A are 1, 2 and 3 and members of set B are 2 and 4 it means 2 is common दोनों में मोजुन है तो जब भी हमने presentation जू हमने आपको universal set बताया जब भी हमने presentation इनकी इन पे operation हमने करना होगा अगर overlapping sets में करना होगा तो हमें overlap करने होएंगे दोनों शकलों को दोनों sets को और उनमें जो common element है वो इस जगह आजाएगा overlapping portion में वो number आजाएगा बात आ रही ही बटा समझ में set A का एक और टीन बज गया दोनों में common है वो पीश की common जगह पर आगया और B का element जो बज गया वो B में में जली तीसरा status हमने कहा है sub set तो नहीं है कहीं अब मैंने यहाँ set A बनाया 1 to 3 और यहाँ set B बनाया 2 or 3 आप देख सकते है 2 or 3 दोनों में common है यानि set A के if all the members of the given set are the member of another set तो this set will be the subset of the previous one अगर किसी के set के तमाम member एक बड़े set के member भी हो तो यह छोटा set बड़े set का sub set कहलाता है बड़ा set super set कहलाता है याद आया classic का काम तो अगर वो sub set होगी है तो फिर यह शकल होगी बड़ा set और उसके अंदर छोटा set तो दोनों की common element है उस शूटे set में आ गए और बड़े set के remaining element यहाँ यह तो आपको समझा आ गए होगी बात अब हम इस पे operations क्या करें तीन तरह की काम करने union intersection and difference अब पहले अंदेल प्याद है बेटा अगर union का काम इस जॉइंट सेट में होगा ठीके बेटा तो क्या होगा सारे elements को आप इकटे करके लिख देते हैं ऐसे ही करते हैं ना इस जॉइंट डाइग्राम में जो operation है लेकिन अगर यह काम अगर यह काम यही काम अगर overlapping set में होता है तो आप जानते हैं जब भी क्या होता है बटा वन, टू, थ्री और यह टू क्योंकि एक दफा आ चुका है तो फिर क्या करते हैं आप एक ही मरतबा इसको लिखते हैं टू को और यह वन कुछी को शकल हमने बना दी इसकी क्योंकि union कर रहे हैं तो इसमें भी सारे sets में color कर देंगे आप असान सा काम है ना हम तो enjoy भी करते हैं इसकां को बहुत ज़्यादा like a drawing book और अगर sub set है यानि यह बड़ा set है यह चुटा set है union का क्या जवाब होगा आप जानते हैं वन, टू, एल, त्री शकल आपने बना दी है इसकी और color क्या होगा पिटा? मूरे पे ठीक है मुझा? उमीद कर जी union कीनों शक्रों में समझ आगा जाए जब भी आप union मानूप करेंगे bend diagram के लिए काम करेंगी तो आप चेक करेंगे कि आयाद यार disjoints हो है overlapping set और sub set अगर disjoint है तो लगलग बन जाएंगे overlapping है तो उससे को बड़ाप हो जाएंगे सब सेट होगे तो बड़े सेट के दर छोटा सेट हो जाएंगे अब इदी इनों सेट के साथ intersection हो रहा है हमारे पास यहां सेट A और B के member क्या थे 1 और 2 यहां 3 और 4 इसमें तो कोई भी element common नहीं है कहीं भी color नहीं होगा disjoint set होने की शकल में intersection मालूम करेंगे तो कहीं भी color नहीं होगा अब हम आते हैं overlapping set ले इसका जवाब आप जानते हैं क्या होगा 1,2,3,2 and 4 2 is the common element ओके सिर्फ जो common element है उसमें color होगा यह intersection को बयान करता है अगले पर आते हैं बेटा subset की शकल में intersection क्या होगा 1,2,3,2 and 3 अब आप देखते हैं कि जब अगले इसका intersection अगर मैं मालूम करती हूं बेटा तो दोनों में common 2 दोनों में common 3 यानि 2 और 3 set B answer आ रहा इसका जो सिर्फ common element होते हैं उनी में color होगा तो इस पूरे set B में color होगा intersection में common element लिए जाते हैं तो आप देख सकते हैं सिर्फ common item में color हुआ जहां कोई common नहीं है वहाँ color नहीं किया गया आप चेक कर सकते हैं इसको common नहीं था तो blank है जो दो overlapping में जो common element है उसमें color किया है सब set क्यूंकि पूरा के पूरा बड़े set का हिस्सा है तो इस पूरे अंदरों नहीं छोटे set को color किया अब उपर की तरफ आ जाईए union में हमने सब को इखटा मिला देते हैं set बनाने की पाद टूरे में color किया यहां भी हमने टूरे में color किया और यहां भी हमने पूरे क्यूंकि उस्तारे elements में खटा लिका लिकाने अब आते हैं difference की color कि set हमारे पास वही A और B मॉझूद है difference का काम आपको मैंने पहले करवा जो क्यों मैं इसको दुबारा मैं solve करती हूँ set minus का sign आलना है difference के लिए तो यहां member है 3 and 4 अगर आपको यादो तो difference जब मैं मालूम करवाती थी तो मैं cancel out करती थी यहां कुछ भी cancel नहीं होगा यानि पूरा के पूरा A का कोई भी member B में शामिल नहीं है तो हमारा इसका जवाब क्या आएगा A minus B का जवाब आएगा 1 and 2 ओकी अच्छा यहां B minus A है यहां पहले 3 फिर 4 minus 1 and इसका जवाब क्या होगा बेटा obviously पहला set लिखा जाएगा हम करते क्या थे कि पहले set के common element को कार देते थे और remaining element का set लिखाते यहां कुछ कटी नहीं रहा तो as it is पूरा set आया तो अब यहां color इसमें होगा बेटा set A रिप्रेजेंट कर रहा है यह answer यहां क्या answer आएगा set B अब देख रहा है 3 and 4 यही difference का काम अब हम आते हैं अब हम करेंगे overlapping set इस overlapping set के member क्या थे वो हम फिर लिख लेते हैं set A में member है 1, 2 and 3 और set B में member मौझूद है 2 and 4 अगर आपको याद हो कम common elements को कार्ट दिया करते थे हमारे पास जवाब आ गया 1 and 3 1 and 3 अब आप देखिए कि यहां 1 and 3 वाले portion में आपने color करना होगा अगर आपके जब के जब बी माइनस ए आप करते हैं तो पहले set B आप लिखें डिफ्रेंस मालूम करनेता तरीका यही कि कॉमन एलिमेंट को कैंसिल आउट कर देंगा वी का सेट में क्या बन गया सिर्फ फोर अब आप देखें किस सिस्थे में यह वाले अलिमेंट है जिस आंसर में एलिमेंट है उसको कर देखें मेंट डाइग्राम बनाना बहुत आसान है पहले आप मालूम करेंगे क्या यह डिस्जॉइंट सेट है यह ओवरलैपिंग है यह सबसेट है उसके साथ पहले फिगर बना लीजिए और फिश्चन सॉल्फ करते जाएं और आंसर के मुताबिब कलर करते चले जाएं यहां सेट ए मैं ने अब सब्सथे ऑगना जात खायए डीन माइनस सेट वी को एंट कर तो कीम एंट देमेंट ने टू एंट त्री इहां को एंट ने आ Jorge तो कॉमन निकल गया थी तो आंसरे गर्याव तो अब कलर कहा होगा सिर्फ इस इसे में जो आपका एक ये वो मेंबर जो आंसर में आ रहे हैं बस आंसर के मुताबब आप बेटा कलर करते हैं अगले सवाल में बी माइनस है तो पहले मैं लेकूंगे टू एंड थ्री माइनस सेट ए है वन टू एंड थ्री जब हम कैंसल आउट करते हैं तो खाली हो गया इसका जवाब आ गया एमटी सेट या खाली सेट यहां कहीं भी आप कलर नहीं करेंगे आप यहां किसी हिस्से में कलर नहीं करेंगे क्योंकि जवाब में आपके कोई कलर नहीं के लिए कोई नंबर बचा ही नहीं है उमीद करते हूं बेटा यह सारे काम आपको समझ आ गये होंगे इंशाला अब हम अपने अगले काम यानि कौपी के काम की सब्साइएंगे यह तीन चीज़ें आपको अच्छी का समझ आ चुकी होंगी चीज़ें अब आते हैं मसें कौपी के काम के लिए